तो धरणी गर्भ संभुतं विद्युत कांति समप्रभम, ठीक है। तो नवग्रह स्तोत्रम में अगर हम देखते हैं मंगल के बारे में, ठीक है, तो उसमें लिखा हुआ है कि मंगल जो है वो एक you know lightning speed वाला व्यक्ति है, जो जिसके हाथ में शक्ति है बहुत सारी और जो कि बहुत ही ऑस्पिशियस है, ठीक है, और भूमिपुत्र है, ठीक है, भूमि देवी का पुत्र है। तो मंगल को हम एसोसिएट करते हैं रियल एस्टेट से कर सकते हैं, ठीक है। मंगल को हम अपने करेज के साथ एसोसिएट करते हैं, मंगल को हम एसोसिएट करते हैं अपने विल पावर के साथ, द पावर ऑफ इनिशिएटिव, किस प्रकार से हम अपने काम के प्रति आगे बढ़ के नो ज़्यादा डिले ना करके आगे बढ़ के काम करते हैं, वो हम मंगल से देख सकते हैं। तो मंगल की पावर हमारी बॉडी स्ट्रेंथ को भी बताता है, क्योंकि मंगल जो है वो एरीज द फर्स्ट साइन है, मेष राशि, और जो एट्थ साइन है, ठीक है, वृश्चिक राशि, उसका रूलर होता है। तो हम देखते हैं कि मंगल बहुत इंपॉर्टेंट प्लैनेट बन जाता है किसी भी ऑस्पिशियस इवेंट के लिए हमारी लाइफ में। तो जब तक हमें मंगल की ब्लेसिंग नहीं मिलती है, ऑस्पिशियस इवेंट्स होना हमारे लिए थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है, ठीक है। तो मंगल विभिन्न घर में, मतलब विभिन्न हाउसेज में जो आपके चार्ट में बैठा हुआ है, डिफरेंट टाइप ऑफ रिजल्ट्स देता है, ठीक है। मंगल का ऑस्पिशियस होना हम बिना चार्ट देख के भी पता लगा सकते हैं कि अगर आप फालतू के झगड़े में पड़ते रहते हैं, लड़ाई झगड़े करते रहते हैं और खुद का ही नुकसान कर बैठते हैं, चोट चपाट आपको बहुत ज़्यादा लगती है, ब्लड लॉस आपका बहुत ज़्यादा होता है, तो इसका मतलब मार्स अच्छा नहीं है आपके चार्ट में, ठीक है। और वहीं अगर आप बहुत करेजियस हैं लेकिन आपको करेज का इस्तेमाल करना बहुत you know सोच समझ के आता है, बिना बात के आप किसी भी झगड़े फसाद में नहीं पड़ते हो, कंट्रोल आप में बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ज़रूरत पड़े तो आप किसी का हाथ भी तोड़ सकते हो, जैसे मार्शल आर्ट्स में सिखाया जाता है, ठीक है। जैसे ब्रूस ली ने भी कहा है कि बिना मतलब के अपना कोई भी पावर किसी पे दबदबा कायम करने के लिए नहीं होना चाहिए, सिर्फ अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए होना चाहिए, ठीक है। तो मार्स इन सब चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। और ब्रूस ली का भी शायद एसेंडेंट था या मून था, I don't remember, but Ashwini नक्षत्र में था, तो मेष जो कि मंगल रूल्ड है, ठीक है, तो एसेंडेंट था मोस्ट प्रोबेबली उनका। तो हम देखते हैं कि मार्स अगर किसी के चार्ट में स्ट्रांग होता है तो लॉजिक की पावर इनमें काफ़ी अच्छी होती है, प्रॉपर्टी इनके का, पास काफ़ी अच्छे होते हैं, ठीक है। प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स विस्प्यूट्स में नहीं पड़ते हैं, एक के बाद एक प्रॉपर्टी इनकी बनती जाती है, प्रॉपर्टी सेक्टर से इनको काफ़ी लाभ होता रहता है, ठीक है। मार्स अच्छा है तो आप बॉडी स्ट्रेंथ इनकी अच्छी होती है, ठीक है, और किसी भी काम को यू नो कल पे नहीं टालते हैं, ये बहुत आगे बढ़ के बहुत जल्दी से अपना काम करना पसंद करते हैं, ठीक है। तो ये सब हम देख सकते हैं अगर मंगल स्ट्रांग है चार्ट में। अब मंगल वेरियस हाउसेज में क्या रिजल्ट देता है, ठीक है। अब मंगल हम देखते हैं अगर फर्स्ट हाउस में आ जाए तो फर्स्ट हाउस जो है में मंगल अगर अच्छा हुआ, स्ट्रांग हुआ तो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक बनाएगा आपको, आप बहुत ही ज़्यादा करेजियस होंगे, ठीक है। आप में एनर्जी की मात्रा भरपूर होगी और उस वजह से आप किसी भी काम को ज़्यादा बैठ के डिले नहीं करेंगे, सुस्त नहीं होंगे, एनर्जी का भरपूर इस्तेमाल करेंगे और राइट साइड में, राइट चीज़ों में उसको चैनल करेंगे। आपका इंटरेस्ट स्पोर्ट्स में हो सकता है, इंजीनियरिंग फील्ड्स में हो सकता है, मिलिट्री पुलिस में आपका इंटरेस्ट हो सकता है with Mars in first house. But negatively काम करे तो ये आपको काफ़ी बॉडीली इंजरीज दे सकता है, एक्सीडेंट प्रोन आपको काफ़ी बना सकता है, ओवर एग्रेसिव आप हो सकते हो, आपको फास्ट बाइकिंग या फास्ट कार चलाने का शौक़ काफ़ी हो सकता है, ठीक है। तो ये सब देख सकते हैं। तो मार्स यहाँ पे अगर अच्छी तरह काम करे तो ये आपको एक गो गेटर पर्सनैलिटी बना देगा और आप टाइमली सब कुछ अचीव कर पाओगे, ठीक है। नेगेटिवली काम करे तो इम्पल्सिव बना देगा और उल्टे सीधे चक्करों में पड़ना, झगड़े करना और मारपीट करना, ये आपकी आदत हो सकती है, ठीक है। अब सेकंड हाउस में अगर मार्स आ जाए तो सेकंड हाउस है टॉरस का, के साथ रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। और ये फैमिली ओरिएंटेड हाउस है, ये रिसोर्सेज का हाउस है, वेल्थ का हाउस है। तो इन सब चीज़ों को लेके जो पावर ऑफ इनिशिएटिव होगी, इनका केयर करना या वेल्थ कमाने की तरफ जो आपका इंटरेस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। आप बिल्कुल एक फ़ाइटर होंगे, अपने फैमिली के प्रति काफ़ी प्रोटेक्टिव हो सकते हैं, ठीक है। फैमिली को आप डूबता हुआ नहीं देख सकते हैं, ठीक है। और उसके साथ साथ अगर ये ज़्यादा एक रैश तरीके से काम करे तो स्पीच में आप आपकी थोड़ी सी रूडनेस हो सकती है, तो आप बहुत ज़्यादा रूड स्पीकर्स हो सकते हैं और मुफ़्त टाइप के लोग हो सकते हो जिनके जो कि आई मीन उल्टी सीधी बातें करना और गाली गलौज से भी पीछे नहीं हटते हैं। तो ये नेगेटिवली अगर काम करें, आप अपने रिसोर्सेज को शायद उतनी वैल्यू ना करें और प्रोटेक्ट ना कर पाए अगर मार्स सेकंड हाउस में हो और नेगेटिवली काम करे तो वहाँ पे भी इश्यूज आ सकती है, ठीक है। और मार्स अगर सेकंड हाउस में हो तो ठीक है, अगर आप बहुत ज़्यादा इम्पल्सिव स्पेंडर हो जाएं और अपनी चीज़ों को बहुत आसानी से you know दूसरों को दे दे, ये होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। बट यहाँ पे आप ज़्यादातर देखा गया है कि आप वेल्थ किसी न किसी तरीके से कमाना जानते हैं और वेल्थ कमाने के तरीके आपको, क्योंकि मार्स है, प्रॉपर्टी से आपको वेल्थ आ सकता है, ठीक है, फैमिली प्रॉपर्टी से आपको वेल्थ आ सकता है और you know अपने आवाज़ का यूज़ करके, किसी भी डायनेमिक का तरीके से यूज़ करके आप वेल्थ अर्न कर सकते हैं। मार्स का कारक है आ, किसी भी लॉजिकल चीज़ों में, लाइक मैथमेटिक्स, अकाउंट्स में आप के थ्रू आप you know पैसा कमा सकते हैं। तो ये सब हम देख सकते हैं मार्स अगर सेकंड हाउस में हो। अब मार्स थर्ड हाउस में हो, अब मार्स सिबलिंग्स का भी कारक होता है, थर्ड हाउस का कारक होता है मार्स, तो यहाँ पे आपको बहुत करेजियस बना सकता है। गो गेटर पर्सनैलिटी अगेन, आप किसी भी चीज़ से पीछे नहीं हटोगे, ठीक है। आपको, आप आईटी फील्ड्स में काफ़ी अच्छा कर सकते हो with this placement, with this Mars, ठीक है। आप बहुत ही इनिशिएटिव लेके काम करने वाले इंसान होंगे। थर्ड हाउस में बैठा है, करेज की लेवल ज़्यादा होने की वजह से कई बार ये ओवर पावर कर जाए तो आप बिना सोचे समझे उल्टी सीधी चीज़ों में कूद जाओगे, मारपीट करना और हाथों में फिर चोट लगना, ये सब आपके ज़्यादा बढ़ जाएंगे क्योंकि थर्ड हाउस हमारे हाथों का भी होता है। तो हैंड रिलेटेड इंजरीज होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं मार्स इन थर्ड हाउस के साथ। सिबलिंग्स का हाउस है तो सिबलिंग आपका काफ़ी डायनामिक हो सकता है और सिबलिंग्स के साथ कॉन्फ्लिक्ट्स, मार्स कॉन्फ्लिक्ट्स का भी कारक है, तो कॉन्फ्लिक्ट्स होने के chances the immediate younger sibling जो होगा उसके साथ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो सिबलिंग्स के साथ कॉन्फ्लिक्ट वाला रिलेशन नहीं रखना है, अपना दिमाग ठंडा रखना है while dealing with your siblings, ठीक है। क्योंकि सिबलिंग्स, जो यंगर सिबलिंग हो वो भी काफ़ी एग्रेसिव होगा क्योंकि उसके फर्स्ट हाउस में आ रहा है मार्स। अगेन हाथ और शोल्डर को आपको बहुत केयरफुल रहना है उसको लेके, और यहाँ पे अगर ये नेगेटिवली काम करे तो इंजरीज होने के चांसेस बहुत you know बढ़ जाते हैं। आप किसी भी टेक्निकल फील्ड में काफ़ी अच्छा कर सकते हैं विद दिस मार्स। आप जर्नल जर्नलिज्म फील्ड में आप काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, एक बहुत ही साहसी जर्नलिस्ट के हिसाब से जाने जा सकते हो, ठीक है, आ, जो कि किसी भी वॉर एरिया में जाके रिपोर्टिंग करता हो, तो इस टाइप का आ, भी हम देख सकते हैं मार्स विद अगर थर्ड हाउस में आ जाए। मार्स फोर्थ हाउस में, मार्स जो है वो कैंसर साइन में डेबिलिटेटेड होता है, ठीक है। तो फोर्थ हाउस को हम कैंसर साइन के साथ रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे आपको ब्रीदिंग इश्यूज आ सकते हैं। मार्स यहाँ पे डेबिलिटेटेड होने के कारण आपको थोड़े सा आपका जो माइंड होगा वो काफ़ी रेस्टलेस हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल किसी ने आपको कोई मैसेज किया तो आप तुरंत उसका जवाब देने की कोशिश करोगे, ये चीज़ आप में बहुत ज़्यादा देखी जा सकती है। आप थोड़ा वेट नहीं करोगे, काफ़ी इम्पल्सिव हो जाओगे रिप्लाई करते टाइम, या फिर आप बहुत ज़्यादा मैनिपुलेटिव होंगे क्योंकि कैंसर इमोशंस का साइन है, तो इमोशनल मैनिपुलेशन आपको बहुत तगड़ी तरीके से आएगी, ठीक है। तो आप बहुत ही ज़्यादा एक क्रुकेड माइंड वाले व्यक्ति हो सकते हो with Mars in the fourth house. यहाँ पे एज़मा रिलेटेड, जैसे ब्रीदिंग रिलेटेड मैंने बोला, तो एज़मा रिलेटेड अगर इश्यूज़ आ रहे हैं तो डॉक्टर्स को प्लीज़ दिखाएं। ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करना आपके लिए बचपन से ही बहुत ज़रूरी है, pranayama with Mars in the fourth house, ठीक है। यहाँ पे क्योंकि कैंसर एक ट्रैवल वाला साइन भी है तो आप दूर देश की यात्राएं कर सकते हो, मार्स एनर्जी है, ठीक है। आप uh, किसी भी साइकोलॉजी फील्ड्स में काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, बट यहाँ पे भ्रमण के चांसेस, विदेश टूर, टूरिंग के चांसेस ड्यूरिंग दी दशा ऑफ मार्स, ठीक है, बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। वेल्थ और प्रॉपर्टी आपको काफ़ी अच्छी आ सकती है क्योंकि फोर्थ हाउस भी हम प्रॉपर्टी के साथ रिलेट करते हैं और मार्स रियल एस्टेट का कारक है, तो काफ़ी वेल्दी भी है, थ्रू प्रॉपर्टी आपको बना सकता है, ठीक है। बाकी थोड़े इमोशनल इश्यूज़ आपको आने के चांसेस बढ़ जाते हैं और मदर के साथ कॉन्फ्लिक्ट होने के चांसेस यहाँ पे बढ़ जाते हैं क्योंकि मार्स कॉन्फ्लिक्ट का भी कारक है, तो मदर से अच्छी तरीके से व्यवहार कीजिए और यू नो अपने दिमाग से अपनी माँ के साथ अच्छे रिलेशनशिप्स बना के रखिए। अब मार्स अगर फिफ्थ हाउस में आ जाता है, अब मार्स फिफ्थ हाउस में अगर आ जाता है, फिफ्थ हाउस जो है हम वो लियो साइन के साथ रिलेट करते हैं। फिफ्थ हाउस को हम इंटेलिजेंस के साथ रिलेट करते हैं। सन और मार्स की फ्रेंडशिप होती है, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पे ये अच्छा ही काम करेगा और ये आपको टुवर्ड्स क्रिएटिव फील्ड्स बहुत एनर्जेटिक बनाएगा। आपके आपका जो फर्स्ट चाइल्ड होगा वो काफ़ी एनर्जेटिक हो सकता है, काफ़ी डायनामिक हो सकता है, वो काफ़ी इनिशिएटिव लेने वाला बच्चा हो सकता है, ठीक है। और बिल्कुल सुस्ती जिसको पसंद ना हो। आपका जो एनर्जी, जो इंटेलिजेंस है वो मार्स रिलेटेड फील्ड्स में काफ़ी अच्छा काम कर सकता है। Like again Mars related fields like police army में आपका काफ़ी अच्छा दिमाग काम कर सकता है विद दिस मार्स। आप अगेन बहुत ज़्यादा फास्ट बाइकिंग के यू नो शौकीन हो सकते हो with this placement because Mars और सन का कॉम्बिनेशन बन जाता है और थोड़ा एक्सीडेंट प्रोन होने के चांसेस भी यहाँ पे बन जाते हैं विथ मार्स एंड सन। तो बहुत ज़्यादा एग्रेशन होने के चांसेस भी काफ़ी यहाँ पे बढ़ सकते हैं। अपने इंटेलिजेंस को आपको क्रिएटिव फील्ड्स में डाइवर्ट करना चाहिए, ठीक है। आपकी जो एनर्जी है वो क्रिएटिव फील्ड्स के लिए है, तो any kind of creative fields आपके लिए अच्छे हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड्स आपके लिए बहुत बढ़िया रहेंगे, ठीक है। तो आईपीएस ऑफिसर आप काफ़ी अच्छे बन सकते हो क्योंकि मार्स पुलिस के साथ रिलेट हो गया और जो लियो साइन है वो गवर्नमेंट रिलेटेड फील्ड्स में काफ़ी अच्छा सक्सेस दिला सकता है। तो एक अच्छे आईपीएस ऑफिसर भी आप यहाँ पे विद दिस मार्स बन सकते हो, ठीक है। अब मार्स जो है सिक्स हाउस में आ जाए तो सिक्स हाउस क्या है? द साइन ऑफ वर्गो, जो कि बहुत क्रिटिकल साइन है।
वर्गो एक बहुत ही मेटिकुलस साइन है और एक रूटीन लाइफ के प्रति मार्स अगर यहाँ पे आ जाए सिक्स हाउस में तो एक रूटीन लाइफ के प्रति आप बहुत ही ज़्यादा यू नो डेडिकेटेड हो सकते हो। आपको रूटीन में रहना काफ़ी पसंद हो सकता है विद दिस मार्स। आप अच्छे डॉक्टर्स बन सकते हो, स्पेशली मार्स सर्जरी का भी कारक है, एट्थ साइन का लॉर्ड स्कॉर्पियो का है, तो आप किसी भी ऐसे फील्ड में जहाँ पे लाइक अ सर्जन आप काफ़ी अच्छा कर सकते हो with this Mars in the sixth house, ठीक है। आपके जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो आपके कोलीग्स के साथ हो सकते हैं, मार्स कॉन्फ्लिक्ट्स का कारक है, या फिर आपके मैटरनल साइड ऑफ रिलेटिव्स के साथ थोड़े से इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं। आपको आप थोड़े से नो झगड़ालू किस्म के व्यक्ति भी हो सकते हो विद दिस मार्स, क्योंकि एक तो वर्गो वाली एनर्जी है जो कि काफ़ी क्रिटिकल है और उसके साथ मार्स जो है वो कॉन्फ्लिक्ट क्रिएटिंग है, तो यहाँ पे दूसरों के साथ अननेसेसरी पंगे लेने की आदत आपको हो सकती है, ठीक है। आपको लोअर एब्डोमेन एरिया को लेकर काफ़ी सावधान रहना चाहिए और यू नो वहाँ पे इंजरीज होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। और Mars in the six house आपको काफ़ी कॉम्पिटिटिव बना देगा, तो आपको किसी भी टाइप के कंपटीशन के लिए अगर आप तैयारी करते हो तो बहुत जुझारू तरीके से करोगे और इनिशिएटिव लेके करोगे तो कंपटीशन के लिए बहुत अच्छा मार्स बोल सकते हैं। और किसी भी कंपटीशन में अगर आप जाना चाहते हो तो बिल्कुल अपनी एनर्जी को उस चीज़ में डालिए। आप सर्विस ओरिएंटेड इंडस्ट्रीज़ में या किसी के किसी भी प्रकार के सर्विस, पेट केयर में आप बहुत ही बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने वाले व्यक्ति हो सकते हो। मार्स एक प्रोटेक्टिव एनर्जी है, तो पेट्स की प्रोटेक्शन करना भी, या इवन ऑफिस में ऐसा भी हो सकता है कोलीग्स के साथ, मैंने कहा था कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, कोलीग्स के लिए आप खड़े हो सकते हो, you know as a fighter आप अपने कोलीग्स को प्रोटेक्ट कर सकते हो, ठीक है, उनके वेलबींग का ध्यान भी रख सकते हो विद दिस मार्स, ये अच्छी तरह काम करे तो। अब मार्स अगर सेवेंथ हाउस में आ जाता है, और अब मांगलिक वांगलिक की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, सिंपल तरीके से बता रहा हूँ, ठीक है। और मांगलिक वाला वो ठीक है, देख सकते हो आप, पढ़ सकते हो उसके बारे में। तो मार्स सेवेंथ हाउस में अगर यू नो नेगेटिवली काम करे तो ये थोड़ा सा मैरिटल इश्यूज आई मीन काफ़ी क्रिएट कर सकता है। तो पार्टनर काफ़ी एग्रेसिव हो सकता है, तो एब्यूज़ होने के चांसेस, फिजिकल एब्यूज़ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं with this Mars in the seventh house, ठीक है। अब ये अगर कैप्रिकॉन साइन में आए तो कॉन्फ्लिक्ट्स तो क्रिएट कर देगा, आ, पटेगी नहीं, लेकिन क्योंकि मार्स एग्जॉल्ट हो जाता है in the sign of Capricorn, तो हम देखते हैं कि यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट्स होते हुए भी शादी नहीं टूटेगी, ठीक है। और आपका जो पार्टनर होगा वो काफ़ी डायनामिक होगा और आपको काफ़ी नो आई मीन घुमाने फिराने ले जाएगा, ठीक है। तो ये उतना ख़राब पोजीशन नहीं होगा with Mars exalted in the seventh house, ठीक है। बट सेवेंथ हाउस का मार्स को बहुत केयरफुल रहना है कि वो किसी भी प्रकार के अब्यूजिव रिलेशनशिप्स को कंटिन्यू ना करे और एग्रेसिव पार्टनर्स के प्रति आप काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट हो सकते हो। आप uh, ऐसे पार्टनर्स के प्रति अट्रैक्ट हो सकते हो जो पुलिस आर्मी में हो या फिर गुंडे हो, ठीक है, जो कि बहुत ही नेगेटिव है। तो गुंडे गुंडों के चक्करों में पड़ने के चांसेस स्पेशली लड़कियों का होता है, गुंडों के चक्करों में पड़ने का you know एक गलत हैबिट हो सकती है। तो या फिर अगर आप ऐसे किसी व्यक्ति के चक्कर, आई मीन नॉट चक्कर बोलूँगा, मतलब साथ अगर आप लाइक कनेक्शन करो जो जिसको जिमिंग का शौक़ हो, जिसको फिज़िकल एक्टिविटी का शौक़ हो, जो स्पोर्ट्स में हो, जो अपने एनर्जीज़ को बिल्कुल अच्छी तरीके से चैनल चैनलाइज करे, तो इन सब आ, से जो मार्स की जो एनर्जी है सेवेंथ हाउस वाली वो अलाइन हो जाएगी, ठीक है। तो उससे कॉन्फ्लिक्ट्स कम होने के चांसेस बनते हैं। अब मार्स अगर सेवेंथ हाउस में हो तो क्योंकि सेवेंथ हाउस बिजनेस का भी है, तो आप प्रॉपर्टी रिलेटेड बिजनेस आप कर सकते हो या किसी भी प्रकार के बिजनेस में आप काफ़ी इनिशिएटिव लेके काम करोगे और घबराओगे नहीं। और जो एनर्जी है, मार्स एनर्जी का कारक है, वो काफ़ी हद तक ज़्यादातर एनर्जी आपके बिजनेस के प्रति काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। Mars in the seventh house opposite sex के प्रति भी बहुत ज़्यादा पैशनेट बना सकता है और उसकी वजह से भी आपको ट्रबल आ सकती है। तो पैशन की मात्रा को कम करने की यहाँ पे ऐसे प्रैक्टिसेस करें, स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस करें, जिससे आपका जो पैशनेट नेचर है वो कंट्रोल में रहे विद दिस मार्स। अब मार्स अगर एट्थ हाउस में आ जाता है, अब मार्स एट्थ हाउस में बहुत अच्छा प्लेसमेंट नहीं है, लॉन्जिविटी के लिए भी उतना अच्छा पोजीशन नहीं है mars in the eighth house, तो काफ़ी केयरफुल रहना पड़ता है with you know Mars when it is placed in the eighth house. हाँ, अगर ये किसी अच्छे प्लैनेट से, I mean like for example कई बार कहते हैं कि सन अगर आ जाए तो मार्स के साथ बैठ जाए एट्थ हाउस में, तो सन इस चीज़ को काबू में नो काबू में कर लेता है। But Mars in the eighth house specially for women उतना अच्छा नहीं होता है, लॉन्जिविटी के लिए बहुत अच्छा नहीं होता है, एक्सीडेंट प्रोन आपको काफ़ी बना सकता है, ठीक है। और थोड़ा सा सुसाइडल टेंडेंसीज होने के chances with Mars in the eighth house बन सकते हैं, क्योंकि इसकी सेवन दृष्टि जो है वो सेकेंड हाउस पे जा रही है और एट्थ दृष्टि जो है वो इसके थर्ड हाउस में जा रही है। तो यहाँ पे बहुत केयरफुल रहने की ज़रूरत है विद दिस मार्स। और अम, इसको आप ऐसा कर सकते हैं कि अगर आप डॉक्टर हो, सर्जन आप बहुत बढ़िया बन सकते हो। आप किसी भी प्रकार के रिसर्च फील्ड में, ऑकल्ट फील्ड में अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ये इन चीज़, इन सब चीज़ों से आप इसको अलाइन कर सकते हो और इस मार्स की you know negative impact से बच सकते हो। और Mars in the eighth house आपको इन लॉज के साथ थोड़े कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट कर सकता है, क्योंकि ये इन लॉज का हाउस है।
तो इन लॉज के साथ थोड़ा सा पटने में थोड़ा सा इश्यूज आ सकती हैं और जॉइंट रिसोर्सेज लेके कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट हो सकते हैं। तो ये सब चीज़ हम देख सकते हैं। Mars in the eighth house बहुत अच्छा पोजीशन नहीं है। आ, बाकी साथ में अगर कुछ अच्छे प्लैनेट्स बैठे हैं जो इसकी नेगेटिव एनर्जी को you know ले ले, या 8th house का जो मार्स है उसको हम सही तरीके से एक डायरेक्शन दे दे और लाइक क्योंकि ये डेथ से रिलेटेड हाउस है तो स्पेशली बहुत बढ़िया है ये सर्जन्स के लिए। अगर आप सर्जरी फील्ड में अगर आप जाना चाहते हो तो बहुत अच्छा कर सकते हो। इस साथ शुक्र आ जाए जो मेडिसिन का कारक है तो बहुत अच्छे डॉक्टर्स आप बन सकते हो with this you know placement of Mars. Mars in the ninth house, ninth house religion का है, 9th house आपका हायर एजुकेशन का है, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल का है। तो with this Mars in the ninth house आपके गुरुओं का है, ठीक है, फादर्स के साथ भी रिलेट करते हैं, दो 10th house होना चाहिए ज़्यादा, बट क्योंकि फादर भी एक गुरु होते हैं तो 9th house को भी हम लेते हैं। तो यहाँ पे मार्स क्या होता है कि आपको एक हायर एजुकेशन के प्रति आपको काफ़ी एनर्जेटिक बना देता है, रिलीजियन के प्रति बहुत ज़्यादा फैनेटिक बना देता है। तो इश्यूज़ क्रिएट हो सकते हैं कि आप बहुत ज़्यादा अपने रिलीजियन को बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीके से you know protect करें या फैलाएं और बहुत ही रिजिड बिलीव्स रखें, अपने रिलीजन को सबसे सुपीरियर you know माने। अगर मैं गलत नहीं हूँ शायद योगी आदित्यनाथ जी का, उनका शायद कर्क लगन है, 9th house में पाइसिस में मार्स है, तो वो काफ़ी रिलीजियस हैं और हालांकि उनकी कई चीज़ें मेरे को अच्छी भी लगती हैं, जिस प्रकार से यूपी में जो उल्टी सीधी हरकतें होती रहती हैं उनको वो थोड़ा सा खौफ उन्होंने क्रिएट किया है, क्योंकि यूपी वाले जो हैं, मैंने अपनी ज़िंदगी के बहुत ज़्यादा वक्त यूपी और दिल्ली में बिताए हैं, तो मुझे पता है कि यूपी वालों को थोड़ा सा सीधा करने की ज़रूरत अगर पड़ती है तो थोड़ा you know उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है, तो बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने हैंडल किया है। तो Mars in the ninth house हम योगी जी का एग्जाम्पल अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ले सकते हैं। वो काफ़ी रिलीजियस हैं और हिंदू धर्म को लेके बहुत ही you know एक स्ट्रॉन्ग बिलीफ रखते हैं, बिलीफ सिस्टम, तो वो देख सकते हैं हम। 9th house के मार्स से हम हायर एजुकेशन में हम देख सकते हैं कि मैथमेटिक्स अकाउंट्स में हम काफ़ी अच्छे हो सकते हैं और योगी जी शायद मैथमेटिक्स में बहुत एमएससी किया है उन्होंने, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। तो अकाउंट्स में और मैथमेटिक्स में काफ़ी अच्छे हो सकते हो। आपका लक जो है वो ट्रैवल से you know खुल सकता है। बट येस, ट्रैवल के टाइम पे अगर ये नेगेटिवली काम करे तो एक्सीडेंट प्रोन आपको बना सकता है और एक्सीडेंट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आपके लिए रिलीजियस ट्रैवल्स काफ़ी अच्छी हो सकती हैं, ठीक है। मंगलकारी है मंगल, तो काफ़ी अगर लाइफ में चीज़ें बहुत अच्छी नहीं जा रही हैं और मार्स 9th house में है तो रिलीजियस ट्रैवल कीजिए, लक अच्छा होगा आपका, ठीक है। अब मार्स अगर 9th house में हो तो कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं, आपको अपने गुरुओं के साथ कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं। आप देख सकते हो कि आप अपने टीचर्स के साथ, स्पेशली मेल टीचर्स के साथ आप भिड़ सकते हो यंग एज में, तो वो नहीं करना है, ठीक है। टीचर टीचर होता है, टीचर को रिस्पेक्ट कीजिए। हाँ, कई बार टीचर्स भी गलतियाँ करते हैं, लेकिन आपको अपनी मर्यादा में रहना है, ठीक है। और बहुत ज़्यादा फैनेटिक नहीं होना है अपने रिलीजन को लेके, एग्रेशन की मात्रा नहीं बढ़ानी है, और जितना हो सके आप उसको अपने रिलीजन के बारे में पढ़ें, उससे भी आपका मंगल होगा, ठीक है। और अपने बारे में जानिए, हायर एजुकेशन के प्रति आप ध्यान दीजिए, फॉरेन चीज़ों का एक्सप्लोरेशन आप काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। आप, आप प्रॉपर्टी में अगर किसी भी प्रकार के प्रॉपर्टी रिलेटेड काम में है तो वहाँ पे भी आपका लक चमकेगा, क्योंकि 9th house लक का भी है, भाग्य का हाउस है। सिबलिंग के थ्रू, यंगर सिबलिंग के थ्रू भी आपको काफ़ी लक आ सकता है। बट बिकॉज जो 9th house में मार्स बैठा है वो सेवेंथ दृष्टि थर्ड हाउस में दे रहा है, तो अपने सिबलिंग्स का भी आपको ध्यान रखना है, वो, वो भी थोड़े से एक्सीडेंट प्रोन हो सकते हैं, ठीक है। तो जो स्पेशली जो यंगर सिबलिंग है, तो यहाँ पे ये सब देख सकते हैं हम। अब मार्स अगर 10th house में आ जाता है तो बहुत अच्छा पोजीशन है, बहुत ही ज़बरदस्त पोजीशन है। मार्स कैप्रिकॉन साइन में एग्जॉल्ट होता है, कैप्रिकॉन 10th साइन है, तो 10th house में मार्स आपको बहुत डायनामिक बना देता है, आपको बहुत ही अच्छा अचीवर बना सकता है। कई बार कहते हैं कि मार्स अगर 10th house में हो तो आपको करियर के लिए कोई रेमेडी की ज़रूरत नहीं है, आप में वो पावर ऑफ इनिशिएटिव रहेगी career, when it comes to career, और आप किसी भी करियर रिलेटेड काम में पीछे नहीं हटोगे, टाइमली काम करना, आगे बढ़ के काम करना आपको पसंद होगा। अब आप कैप्रिकॉन जो साइन है वो काफ़ी एम्बिशियस साइन है, तो एम्बिशन की मात्रा आप में Mars in the 10th house बहुत ज़्यादा हो सकती है। आप थोड़े से ओवरवर्कड भी हो सकते हो, ठीक है। आप बॉसेस के साथ थोड़े से कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट हो सकते हैं विद दिस मार्स, और आपको बॉस अपना काम करना सूट कर सकता है, क्योंकि आ, यहाँ पे एक एम्बिशियस नेचर है, डायनामिज्म है, करेज है, तो अगर आप खुद का काम करें, ठीक है, शायद किसी के अंडर काम करोगे तो थोड़े से कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट हो सकते हैं, तो काफ़ी अच्छा हो सकता है ये मार्स आपके लिए। आप प्रॉपर्टी रिलेटेड फील्ड्स में आप काम कर सकते हो, काफ़ी अच्छा करियर बना सकते हो, इंजीनियरिंग फील्ड्स में आप बना सकते हो, किसी भी चीज़ में जहाँ पे लॉजिक का इस्तेमाल हो, मैथमेटिक्स अकाउंट्स में आप अच्छा अगेन करियर बना सकते हो, ठीक है। स्पोर्ट्स फील्ड में आप काफ़ी अच्छा कर सकते हो, पुलिस, आर्मी, इन सब चीज़ों में अच्छा कर सकते हो। आप मार्स की प्लेसमेंट देख लो, अगर 8th house के साथ कनेक्ट हो जाए तो आप बहुत बढ़िया सर्जन्स बन सकते हो, ठीक है। और हम देख सकते हैं कि मार्स विद दिस जो ये मार्स है 10th house में प्लेस्ड है, इसका नक्षत्र प्लेसमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो माइन्यूट डिटेल्स में जाएंगे तो उसको आ, हम और तोड़ सकते हैं, लेकिन मार्स को अगर हम सिंपल तरीके से 10th house में अगर बिठा दें, एग्जॉल्टेड मार्स है, ठीक है, तो बहुत ही बढ़िया पोजीशन है और आपको ये गो गेटर बना देगा और करियर में आप काफ़ी भाग्यवान भी हो सकते हो, काफ़ी मंगल कारी करियर हो सकता है। आपको you know खुद काम करना काफ़ी पसंद होगा और बहुत ही एनर्जी और करेज के साथ आप अपना you know काम कर सकते हो। मार्स सिबलिंग का भी कारक है, अगर आप सिबलिंग को इन्वॉल्व करके साथ में कोई कोई बिजनेस करते हो तो वहाँ पे भी आपको काफ़ी एक्सेलेंट रिजल्ट्स मिल सकते हैं। अब मार्स अगर 11th house में आ जाए, 11th house जो है आपके फ्रेंडशिप्स का है, ह्यूमैनिटेरियन वर्क का है, तो ह्यूमैनिटेरियन चीज़ों में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले सकते हो। ज़्यादातर एनर्जी आपकी ह्यूमैनिटेरियन एक्टिविटीज़ में जा सकती है, ठीक है। आपके जो सोशल सर्कल में अगर ये नेगेटिवली काम करे तो आ, ऐसा हो सकता है कि काफ़ी आए दिन आप रास्ते में निकलते हो और सबके साथ झगड़ा हो जाता हो, ऐसा हो सकता है, ठीक है। आ, या फिर दोस्तों के साथ झगड़ा हो जाना, ये चांसेस बनते हैं। अदरवाइज़ आपके जो दोस्त हैं वो पुलिस फील्ड से हो सकते हैं, आर्मी फील्ड से हो सकते हैं, आ, किसी भी इंजीनियरिंग फील्ड से हो सकते हैं, ठीक है। आ, इन सब चीज़ों मतलब मार्स रिलेटेड चीज़ों से में रहने वाले जो व्यक्ति हैं आ, वो आपके सोशल सर्कल में ज़्यादा दिखेंगे। यहाँ पे ह्यूमैनिटेरियन एक्टिविटीज़ में अगेन आपको पार्टिसिपेट करना अच्छा लगेगा। टेक्निकल फील्ड्स में अगर आप बहुत अच्छा कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आ, क्योंकि 11th साइन जो है वो एक्वेरियस होता है, तो हम मार्स इन एक्वेरियस के हिसाब से इसको देख सकते हैं। तो टेक्निकल फील्ड जो एडवांस करता हो, जो मॉडर्न जो हमको आगे ले जाता हो अपनी लाइफ में, तो उन सब फील्ड्स में आप काफ़ी अच्छा कर सकते हो। 11th house जो है वो अर्निंग का भी हाउस है आपका, तो लॉटरी लगने के चांसेस आपके यहाँ पे विद दिस मार्स बढ़ सकते हैं। Mars in the 11th house आपको सडन इनकम दे सकता है, ठीक है। इनकम के प्रति आप काफ़ी एनर्जेटिक हो सकते हो और बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ कर आप स्ट्रैटेजीज़ बना सकते हो जिससे आपकी जो डेली इनकम है वो अच्छी हो जाए। अब डेली इनकम आपकी अगेन रियल एस्टेट फील्ड से हो सकती है, you know किसी भी मैथमेटिक्स, अकाउंट्स, इन सब चीज़ों से आप you know कमा सकते हो। मार्स जो है या as you know investing in say surgical products या सर्जिकल प्रोडक्ट्स बेच के you know आप uh, पैसा कमा सकते हो with this 11th house Mars. Technical field से आप कमा सकते हो with this 11th house Mars. और uh, दोस्तों से भी आपको सडन गेन्स होने के चांसेस, मॉनेटरी गेन्स होने के चांसेस भी यहाँ पे बढ़ जाते हैं। बट येस, आपको अपने सोशल सर्कल में कॉन्फ्लिक्ट से बिल्कुल दूर रहना है। किसी भी प्रकार के you know गुंडे या मवालियों के साथ दोस्ती नहीं आ, you know I mean create करनी है। यहाँ पे चांसेस बन जाते हैं आ, कि आपके सोशल सर्कल में थोड़े से गुंडे टाइप के व्यक्ति भी आ जाए अगर ये नेगेटिवली काम करे तो उन सब चीज़ों से अपना दबदबा कायम करने के लिए सब दोस्तियाँ अच्छी नहीं होती हैं। आप खुद भी बिगड़ जाओगे और अपना नुकसान करोगे और अपनी फैमिली का भी नुकसान करोगे, तो ये नहीं करना है। और ह्यूमैनिटेरियन एक्टिविटीज़ में आप बने रहिए विद दिस मार्स, ठीक है। अब मार्स ट्वेल्थ हाउस में आ जाए तो ट्वेल्थ साइन जो पाइसेस होता है, पाइसेस हमारा ओशन से रिलेट करता है, डीप समुद्र जो होता है उसके साथ रिलेट करता है। पाइसेस इंट्यूटिव साइन है, पाइसेस फॉरेन ट्रैवल का साइन है, ट्रैवल थ्रू सी का साइन है। पाइसेस थोड़ा सा you know laid back sign बोल सकते हो, बहुत ही इंटेलेक्चुअल साइन है, ठीक है, इंट्यूटिव, इंटेलेक्चुअल, कंपैशनेट साइन है, हेल्पफुल साइन है। तो Mars in the twelfth house आपको फॉरेन ट्रैवल्स के प्रति काफ़ी झुकाव दे सकता है, आपको विदेश तक ये मार्स ले जा सकता है, ठीक है। बट विदेशी धरती में आपको कॉन्फ्लिक्ट्स होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं विद दिस मार्स, ठीक है। तो विदेश विदेशियों के साथ आप क्या जो है ना कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट हो सकते हैं, तो अगर ये नेगेटिवली काम करे तो उसका ध्यान रखने की ज़रूरत है। इंट्यूटिव पावर आप में बहुत ज़्यादा एक्सेस में हो सकती है क्योंकि मार्स एनर्जी का कारक है और पाइसेस इंट्यूटिव साइन है, तो इंट्यूशन का लेवल आपको काफ़ी आप में काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। आप बहुत एक्सेसिवली कंपैशनेट भी हो सकते हो, ठीक है। कंपैशन की मात्रा आप में बहुत ज़्यादा हो सकती है। थोड़ा सा you know आप इसको बोल सकते हो कि कई बार इस ये थोड़ा सा चिड़चिड़ा स्वभाव भी दे सकता है, बट ज़्यादातर देखा गया है कि ये बहुत ही एक आ, ऐसा प्लेसमेंट है मार्स का जो आपको आ, क्या बोलते हैं, थोड़ा सा केयरिंग बना देता है दूसरों के प्रति। तो आपको दूसरों को केयर करना बहुत अच्छा लगता है, सेक्रीफाइस करना दूसरों के लिए काफ़ी अच्छा लगता है, ठीक है। विद दिस मार्स आपको जल में जब भी पानी में आप ट्रैवल करो थ्रू सी, थ्रू वाटर, तो वहाँ पे थोड़े से एक्सीडेंट्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं with this Mars. Mars twelfth house में आपको काफ़ी एक्टिव बना सकता है इन द फील्ड्स ऑफ से किसी भी इंट्यूटिव फील्ड में आप एस्ट्रोलॉजर काफ़ी अच्छा बन सकते हो, आप uh, किसी भी असाइलम में अच्छा काम कर सकते हो, प्रॉपर्टी हो सकती है फॉरेन लैंड्स में, ठीक है। अब फॉरेन लैंड्स मतलब ये हो सकता है कि आप इंडिया में पैदा हुए हो और आप you know रहते हो, आप पैदा हुए हो दिल्ली में और बॉम्बे में समुद्र किनारे आपकी कोई प्रॉपर्टी हो जाए तो उसको भी हम बोल सकते हो। तो लॉन्ग डिस्टेंस में कहीं भी, ज़्यादातर है फॉरेन कंट्रीज़ मतलब अपने कंट्री के बाहर प्रॉपर्टी रिलेटेड काम या वहाँ से गेन हो सकता है, या फॉरेन में प्रॉपर्टी आप बाय कर सकते हो विद दिस मार्स. आपका जो आप मार्शल आर्ट्स में काफ़ी इंटरेस्टेड हो सकते हो तो मार्शल आर्ट्स फील्ड में काफ़ी एक्सेल कर सकते हो विद दिस मार्स. आप जो ट्वेल्थ हाउस होता है वो फीट से रिलेट करता है, तो आप फुटबॉलर अच्छे हो सकते हो, डांसर आप काफ़ी अच्छे हो सकते हो विद दिस मार्स. तो फीट का यूज़ जहाँ पे भी हो वहाँ पे आप काफ़ी एक्सेल कर सकते हो with this twelfth house Mars, ठीक है। और बहुत कुछ है। और मार्स जिस भी हाउस में बैठा है उसका रूलर कहाँ पे बैठा है, मार्स किस नक्षत्र में बैठा है, उसका रूलर कहाँ बैठा है, तो हम उस प्रकार से इसको यू नो लाइक तोड़ सकते हैं, तोड़ के एक फाइनल रिजल्ट में आ सकते हैं। ज़्यादातर हम देखेंगे कि मार्स जिस नक्षत्र में बैठा हुआ है ना, उसका जो रूलर होगा वो जहाँ पे भी बैठा है वो बहुत बड़ा से रखता है कि ये कोई भी मार्स किसी भी हाउस में बैठा है वो किस तरीके से अल्टीमेटली फाइनल जो रिजल्ट है वो कैसे दे रहा है, तो ये सब देखना पड़ता है। बाकी आशा है आ, कि ये वीडियो पसंद आया, वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, और नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, और मस्त रहिए, खुश रहिए, और मिलता हूँ मैं अगली वीडियो में। जय श्री कृष्णा, सायोनारा, टाटा, बाय बाय।